है, ठीक है, ये हम जानते हैं कि यही ठीक है। ये आर वन आर टू जैसे मान लो दो रेसिस्टेंस है, ठीक है। अब देख लो इधर थोड़ा, अब देखो दोनों मिलकर के इसमें से कुछ करंट को निकाल रहा होगा, ठीक है। तो इन दोनों के जगह पर एक एकलौता रेसिस्टेंस, ठीक है, एक ऐसा रेसिस्टेंस जो दोनों के बदले अकेले आकर के वह जगह ले सके, ठीक है, इस दोनों के बदले वो अकेले आकर के जगह ले सके, ठीक है, उस रेसिस्टेंस को हम लोग क्या बोलेंगे, आर इक्विवेलेंट बोलेंगे, मतलब कि equivalent resistance बोलेंगे। अब बताओगे क्लियर हुआ? मतलब उस रेसिस्टेंस को अगर अकेले हम लगाएँगे इसी भी वोल्ट के बैटरी के साथ, ठीक है, इसी भी वोल्ट के बैटरी के साथ, तब जो तुम्हारा यहाँ से करंट जो फ्लो होगा, अगर यहाँ से I one I current flow हो रहा है तो यहाँ से भी तुम्हारा I current he flow होना चाहिए, ठीक है। तो इस केस में हम लोग क्या कहेंगे कि ये जो तुम्हारा रेसिस्टेंस है, ये रेसिस्टेंस, ये तुम्हारा आर equivalent resistance है। बोलोगे जल्दी, सबको क्लियर है सब? um, तो द रेसिस्टेंस, द रेसिस्टेंस, कोई दिक्कत है सर? नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं है। The resistance which the resistance which alonely alonely the work the work as sum of all individual resistance, individual resistance. अरे लड़ो मत रे, इंडिविजुअल रेसिस्टेंस। पाँच मिनट के लिए एकदम मुँह बंद कर लो। देखो पहला रेसिस्टर जैसे मान लो ये हम यहाँ पर लगा दिए, ठीक है, ये इस तरीके से ये एक रेसिस्टेंस है, दूसरा रेसिस्टेंस, और ये इस तरीके से ये तीसरा रेसिस्टेंस, ठीक है। इस तरीके से तीनों को तीनों को हम क्या चीज में लगाए, series combination में लगाए, और यहाँ पर एक इसको भी वोल्ट के बैटरी से हम क्या कर दिए, कनेक्ट कर दिए। आर इक्विवेलेंट निकालने का तरीका बता रहे हैं, उसी को डेरिवेशन कर, कर रहे हैं, ठीक है। सिर्फ डेरिवेशन को ध्यान से देखना। Supriya good morning, good morning, ठीक है। ये है भी, ठीक है। आशीष गुड मॉर्निंग, सब अभी आया है क्या? अच्छा वो ये देखो ये R1 है, ठीक है, ये R2 है और ये तुम्हारा, ओ सबसे ऊपर चला गया R2, ये हो गया R3, ठीक है, ये R1 R2 R3, ठीक है, ये तीन रेसिस्टेंस है। कितना रेसिस्टेंस है? तीन रेसिस्टेंस। अब तीनों रेसिस्टेंस को जब हम लोग कनेक्ट किए तो यहाँ से कुछ करंट फ्लो हो रहा होगा, ठीक है, I current, ठीक है। अब इसका, इसके जगह पर, इस तीनों के जगह पर हम एक आर इक्विवेलेंट को लगाए, ठीक है, हम एक आर इक्विवेलेंट को लगाए, ठीक है, इस तीनों के जगह पर हम एक आर इक्विवेलेंट लगाए और वो आर इक्विवेलेंट लगाने के बाद भी जो करंट फ्लो हो रहा होगा वो तो उतना ही हो रहा होगा, ठीक है, ये आर इक्विवेलेंट को लगा दिए, ठीक है, ये उसी के साथ, ठीक है, अरे एमडी इधर ध्यान दो, जूम ग्राफी और गूगल मत करो, ठीक है, यहाँ पर क्या लगाए? आर इक्विवेलेंट, ठीक है, क्या लगाए हैं? आर इक्विवेलेंट। यहाँ पर यही भी वोल्ट की बैटरी है अभी भी, और अभी भी जो करंट निकल रहा होगा आई ही निकल रहा होगा, तभी तो ये आर इक्विवेलेंट कहलाया है, ठीक है, इतना क्लियर है। अब हमको रिलेशन बस ये देखना है कि R1, R2, R3 के साथ ये आर इक्विवेलेंट, इस आर इक्विवेलेंट का रेसिस्टेंस, रेसिस्टेंस कितना होगा, ठीक है, बस इसी का वैल्यू हमको निकालना है, ठीक है। अब देखो हम लोग क्या, हम लोग ये वाला फॉर्मूला पढ़ के आए हैं, V equal to I R वाला formula, V equal to I R वाला फॉर्मूला भी पढ़ के आए हैं हम लोग, ठीक है, क्लास में ही पढ़ाए थे V equal to I R, याद है ना सबको? V equal to I R का फॉर्मूला हम बताए थे, ठीक है, फिर से बताइए, फिर से बताएँ, ठीक है, ठीक है, देख लो थोड़ा सा, देखो बोले क्या चीज, ध्यान से देखो तुम लोग बीच बीच में भटक जाता है। ये R1 resistance, R2 resistance और R3 resistance, तीनों को तीनों को हम लगा दिए किसमें, series combination में इस भी वोल्ट के बैटरी के साथ, और तब जो करंट निकल रहा होगा वो I current निकल रहा होगा, ठीक है, और इसी के बदले, इस तीनों के बदले एक इकलौता ऐसा रेसिस्टेंस है जो कि इस तीनों के बदले अकेले काम कर रहा है, और वो उसको लगाने के बाद, उसको लगाने के बाद भी जो तुम्हारा करंट फ्लो होगा वो आई ही करंट फ्लो होना चाहिए, तीनों के बदले अकेले काम कर रहा है तो, ठीक है। और यही भी वोल्ट का बैटरी है, यहाँ पर भी भी वोल्ट का बैटरी है, ठीक है। तो बात क्या है कि इसके पास भी क्या जाना चाहिए, I current ही जाएगा, इसके पास भी I current ही जाएगा, इसके पास भी आई, जितना यहाँ से निकला है उतना ही ना। जैसे रिवर से अगर वाटर फ्लो होता है तो क्या होता है, जब तक रास्ता चेंज नहीं होता है, ठीक है, जब तक रास्ता चेंज नहीं होता, जब तक दो पाथ इस तरीके से नहीं आता है, ठीक है, तब तक है जो कि तुम्हारा पूरा जो इतना वाटर इधर फ्लो कर रहा था पीछे में, उतना ही वाटर तुम्हारा आगे भी फ्लो करता है, ठीक है। तो उसी प्रकार से ये सीधा आई को क्या मानना है, सिर्फ वाटर है और कुछ नहीं है, ठीक है। इसको जब तक दो रास्ता नहीं मिलेगा ये दो रास्ता में फ्लो नहीं होगा, जब तक दो रास्ता में फ्लो नहीं होगा तब तक इसका वैल्यू भी क्या होगा, सेम होगा। मतलब यहाँ से अगर आई निकला है तो यहाँ से भी आई जाएगा और इसके आगे भी आई जाएगा, इसके आगे भी आई जाएगा और वापस से फिर यहाँ पर आई ही आ जाएगा। क्लियर है सबको? इतना चीज क्लियर हुआ सबको?
इतना चीज क्लियर हुआ? जल्दी से चैट में भर दो एकदम। यूज कर रहे हैं, चलो ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब इस आर इक्विवेलेंट को हमको निकालना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ये क्या है, वोल्टेज है भी ना। देखो हम जहाँ पर ये तीन चीज लिखवाए थे ना, क्या चीज यहाँ पर देखो तीन चीज लिखवाए थे ना, पहला लिखवाए थे इन टू इन, दूसरा लिखाए थे same path, only one path होना चाहिए करंट फ्लोइंग का, उसके बाद क्या लिखाए थे, same current across each resistor, प्रत्येक रेसिस्टर के अक्रॉस क्या होगा, करंट तुम्हारा सेम होगा, ठीक है। यहीं पर चौथा पॉइंट एक और है कि जो इंडिविजुअल सारे का क्या होगा, पोटेंशियल जो होगा अक्रॉस ईच रेसिस्टर वो डिफरेंट होगा। मतलब क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, डिफरेंट पीडी, क्या चीज, डिफरेंट, डिफरेंट पीडी, पीडी कहने का मतलब क्या चीज, पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है, इतना तो समझ ही रहा होगा आप, ठीक है। Different potential difference across each resistor, ठीक है, difference potential difference across each resistor, across each resistor, ठीक है, अक्रॉस ईच रेसिस्टर, ठीक है, प्रत्येक रेसिस्टर के अक्रॉस में तुम्हारा क्या होना चाहिए, डिफरेंट पोटेंशियल डिफरेंस होना चाहिए, ठीक है। इतना क्लियर है सबको? ठीक है, नोट करवा देंगे पॉइंट, अभी किसी को नोट करने का जरूरत नहीं है, हम नोट करवा देंगे, ठीक है। मतलब प्रत्येक के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा अलग-अलग होगा। अगर अलग-अलग है तो यहाँ का पोटेंशियल डिफरेंस को V1 मान लें, यहाँ के पोटेंशियल डिफरेंस को V2 मान लें, यहाँ के पोटेंशियल डिफरेंस को क्या V3 मान लें। और क्या ये V1, V2, V3 सारा ये इसका पार्ट है, इसका पार्ट है, जितना V होगा उसी में से ना इन लोग को मिला होगा V1, V2, V3। तो हम क्या लिख सकते हैं, V equal to V1 plus V2 plus V3, V1 plus V2 plus V3। जल्दी से बोलोगे अब क्या ये वाला चीज क्लियर हुआ, ये वाला चीज क्या क्लियर हुआ सबको? फटाक से बोलोगे ये क्लियर हुआ। अगर कोई भी एक भी बच्चा बोल देगा रिपीट करने के लिए तो रिपीट कर देंगे। योग्या रिपीट करें क्या? ऐसा रिपीट करें? अभिजीत रिपीट करना है? अच्छा ठीक है, कोई नहीं, रिपीट करते हैं। चलो फिर से रिपीट करते हैं। देखो हम क्या बोले, हम क्या बोले कि जो इंडिविजुअल जो इसका पोटेंशियल डिफरेंस होगा अक्रॉस ईच रेसिस्टर, मतलब प्रत्येक रेसिस्टर के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा, प्रत्येक के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो क्या होना चाहिए, अलग-अलग होगा, ठीक है। तो उसी के अनुसार हम मान लिए कि एक के अक्रॉस V1 है, दूसरे के अक्रॉस V2 है और तीसरे के अक्रॉस V3 है। खुद से माना हुआ चीज है, ठीक है, V1, V2, V3 इतना चीज माना हुआ। लेकिन हाँ, ये जरूर हमें पता होना चाहिए कि इसको जो मिलेगा, अगर मान लो, जैसे मान लो अगर तुम्हारे पापा, जैसे तुम्हारे पापा का जैसे मान लो क्या तीन बेटा बेटी है, ठीक है, तीन बेटा बेटी, ठीक है, ठीक है, ये है राम, श्याम और ये मोहन, ठीक है, तीन, तीन बच्चा है, ठीक है, ये राम, श्याम और ये मोहन, ठीक है। अगर मान लो इसको पांच रुपया मिला है, इसको सात रुपया मिला है, इसको आठ रुपया मिला है, ठीक है, तो ये हुआ आठ सात पंद्रह पांच बीस, तो इसका मतलब कि इस इनके पास, इनके पास, ठीक है, टोटल कितना पैसा होना चाहिए, बीस रुपया होना चाहिए, तब ना इन लोग को मिला पांच सात और आठ, हाँ? तो उसी प्रकार से यहाँ पर भी पोटेंशियल जो होगा, ये क्या ये तीनों के सम के बराबर नहीं होना चाहिए? तो वही चीज तो हम यहाँ पर लिखे हैं, वही चीज तो हम यहाँ पर लिखे हैं कि V1 plus V2 plus V3 तुम्हारा होना चाहिए किसके बराबर, V के बराबर। अब बताओगे क्लियर हुआ सबको? अब जल्दी से बताओगे क्लियर हुआ सबको? नहीं नहीं, अरे उतारने पे क्यों लगा हुआ है, उतार ले उतार ले, रुक जाओ ना, हम उतरवाते हैं ना आराम से। चलो क्लियर हो गया तो बस हो गया, और क्या, फिर उतरवाते हैं, रुको, ठीक है। इतना हुआ V1 plus V2 plus V3, ठीक है। अभी लगभग दस मिनट और घिंचाएगा, ठीक है, रुक जाओ। देखो V1 plus V2 plus V3, अभी हम लोग पिछले चैप्टर, मतलब पिछले कुछ क्लास में यही फॉर्मूला पढ़ के आए थे, V equal to I R, ठीक है। अब देखो इस रेसिस्टर के अक्रॉस अगर V equal to I R लगाएं तो यहाँ का देखो रेसिस्टेंस कितना है, R1 है, और ये तुम्हारा वोल्टेज कितना है, V1 है, ठीक है। रेसिस्टेंस R1, ठीक है, और वोल्टेज तुम्हारा V1, ठीक है, और जो करंट फ्लो हो रहा है क्या यही I current flow हो रहा है यहाँ पर भी? तो हम क्या अगर हम इस फॉर्मूला को लगा करके लिखें तो क्या लिख सकते हैं, V1 equal to I R one लिख सकते हैं। इतना क्लियर है सबको? देखो तो जल्दी से ये वाला चीज क्लियर है, V equal to I R one clear है, V equal to I R one clear है सबको? एवरीवन जल्दी से। चलो सर फॉर्मूला फिर से, कौन सा फॉर्मूला, ये वाला या ये वाला? ये, ये भूल जाओ, इसको भूल जाओ, इसको भूल जाओ अभी, ठीक है, इसको भूल जाओ, ठीक है। हम बस इसको देख रहे हैं, इसको, इसको, ठीक है। इसको देखेंगे तो यहाँ पर जो करंट फ्लो हो रहा है वो कितना, I current flow हो रहा है, ठीक है। I current यहाँ पर फ्लो हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर I current flow हो रहा है, यहाँ पर रेजिस्टेंस कितना है आर वन, यहाँ पर पोटेंशियल कितना है we one, ठीक है। तो जब हम लोग वैल्यू लिखेंगे तो देखो V के जगह यहाँ V equal to I R, तो V के जगह क्या लिखेंगे वी वन लिखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर जो करंट फ्लो हो रहा है वो करंट का वैल्यू क्या लिखेंगे, आई लिखेंगे, क्योंकि I current flow हो रहा है इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस, ठीक है। और इस रेजिस्टेंस का जो तुम्हारा रेजिस्टेंस है वो कितना है, इस रेसिस्टर का जो रेजिस्टेंस है वो कितना है आर वन है, ठीक है। तो आर के जगह हम क्या लिखें, आर वन लिखें, ठीक है। अब देखो ये चीज क्लियर हो गया, देखो जल्दी से, बस यही समझना था। देखो क्लियर हुआ, अगर ये समझ गया तो समझो इसका लगभग 90% समझ चुका है, बस 10% समझ जाना। हाँ चलो ठीक है, आगे फिर बढ़ते हैं। तो देखो ये क्लियर है। उसी प्रकार से अगर इसके अक्रॉस का लिखेंगे, उसके उसी उसी प्रकार से अगर इसके अक्रॉस का लिखेंगे तो क्या होना चाहिए, तुम ही लोग जल्दी से चैट में रिप्लाई दो, तुम ही लोग बताओ क्या होना चाहिए, यहाँ पर क्या होना चाहिए, we two equal to क्या होना चाहिए, जल्दी से बताओ। V two equal to I और यहाँ पर क्या are to होगा, V two equal to I R two. देखो तो क्लियर है अब, V two equal to I R two. चलो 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 ठीक है ठीक है ठीक है, चलो नेक्स्ट है यहाँ पर we three, ये क्या है तुम्हारा we three, ठीक है। We three equal to क्या होना चाहिए, I R three होना चाहिए, V three equal to I R three. ये तो अब I think clear हो ही गया होगा, जब इतना सब क्लियर है तो ये भी क्लियर हो ही गया होगा, ठीक है, ये भी क्लियर हो ही गया होगा। तो मेरे पास कितना इक्वेशन आ गया, एक ये है, ठीक है, दूसरा ये है, ठीक है, तीसरा ये है, ठीक है, चौथा ये है, ठीक है। यहां से देखो अभी एक इक्वेशन और बनाना है, चार इक्वेशन हुआ, ठीक है। पांचवा इक्वेशन देखो ध्यान से, पांचवा इक्वेशन देखो ध्यान से, यही था ना आर इक्विवेलेंट, यहां से I current निकल रहा है और यहां पर वोल्टेज जो है तुम्हारा V है, तो यहाँ क्या लिख सकते हैं, V equal to I R equivalent लिख सकते हैं, V equal to I R equivalent लिख सकते हैं, और इसी आर इक्विवेलेंट का भी वैल्यू निकालना है। देखो ये देखो, ये तुम्हारा यहाँ पर लिख रहे हैं, पांचवा जो है यहाँ पर लिख रहे हैं V equal to I R equivalent. अब देखो ये वाला चीज क्लियर हो गया सबको, ये पांचवा, पांचवा I think, पांचवा भी I think clear हो गया होगा। देखो जल्दी से पांचवा, पांचवा क्लियर हो गया। फर्स्ट रिप्लाई, रिप्लाई फास्ट करो जल्दी से।
रिप्लाई करो, रिप्लाई करो जल्दी से, फिर आगे बढ़े। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखो आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज पे, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे देखो पीछे क्या था, V equal to V one plus V two plus V three सबसे पहला इक्वेशन था, सबसे पहला इक्वेशन यही था। उसके बाद चार गो था, कौन कौन सा, एक था V, V one equal to I R one, ठीक है, दूसरा था V two equal to I R two, ठीक है, फिर तीसरा था V three equal to I R three, ठीक है, और सबसे लास्ट में था V equal to I R equivalent, इतना था V equal to I R equivalent, इतना था, ठीक है। इस चारों को ले जाकर के, ये चारों का देखो, इस चारों को ले जाकर के यहाँ पर क्या वैल्यू हम पुट कर सकते हैं, यहाँ पर V का वैल्यू हम इस वाले से पुट कर दें, ठीक है, V1 का वैल्यू हम इस वाले से पुट कर सकते हैं, ठीक है, V2 का वैल्यू हम इस वाले से पुट कर दें, ठीक है, V3 का वैल्यू हम इस वाले से पुट कर दें। बताओ क्लियर है अब, इतना चीज क्लियर है, पुट करने वाला चीज क्लियर है? तो देखो पुट करते हैं, यहाँ पर जो V है वहां क्या लिख दें, वहां क्या लिख दें, I R equivalent, I R equivalent, ठीक है, क्या लिखे, I R equivalent equal to V one के जगह क्या लिखेंगे, I R one, V one के जगह क्या लिखेंगे, I R one, ठीक है, उसके बाद वी टू के जगह क्या लिखेंगे, I R to, ठीक है, वी थ्री के जगह क्या लिखेंगे, I R three. देखो जल्दी से, इतना क्लियर है, देखो इतना क्लियर है सबको, ये वाला चीज क्लियर है सबको? अगर क्लियर है तो देखो यहाँ I R equivalent को छोड़ दो वैसे ही वैसे, ठीक है, इस तीनों में से देखो आई को कॉमन निकाल लेंगे, आई कॉमन निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, R one plus R two plus R three आएगा, I into R one plus R two plus R three आ गया। यहां से आई से आई कैंसल आउट, यहां से हो जाएगा R equivalent equal to R one plus R two plus R three, ठीक है, I equal to R one plus R two plus R equivalent equal to R one plus R two plus R three, ठीक है। और यही तो था अपना काम का क्या चीज, फॉर्मूला, ठीक है। अभी जितना भी पढ़े हैं हम लोग बस इसी को डिराइव करने के लिए पढ़े हैं, ठीक है। तो यही था तुम्हारा क्या चीज का काम का फॉर्मूला, ठीक है। तो सब इसको क्या करेंगे, ये तुम्हारा हो गया वी वी आई, ठीक है। इसी का डेरिवेशन कर रहे थे, इसी का क्या कर रहे थे, डेरिवेशन कर रहे थे, ठीक है, ठीक है। सबको ये टॉपिक समझ में आ गया क्या?